नमश्कार दोस्तों, हमारी YouTube चैनल क्रेजी इंडिया पर आपका हारदिक स्वाकत है आज मैं आपके लिए एक महत्यपून टोपिक लेकर आया हूँ आपको स्वस्थ बनाने के विशे में, आपको बहुत सारी भीमारियों से बचाने के विशे में पेट फूलने की समस्या हो, या फिर कोलोस्टोल बढ़ने की पेट को साफ करना हो, या फिर SGT को जड़ से मिटाना हो सुबह उटकर पिए सिर्फ एक गिलास दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारी यूटूब चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सबस्क्राइब कर लेजीए सबस्क्राइबर बटन के साफ जो बैल आइकोन है आप उसके ओपर कलिक करना ना खुले क्योंकि इससे आपको हमारी सबी आने वाले वीडियो की नोटिपकेशन आते रहेगी जिसे देखकर आप अपने लिए फाइदा उठा सकती है तो आईए दोस्तों अब बात करते हैं अपने टोपे की जीरे में कई तरह के गुण छिपे हुए है उनने आपकी स्वास्थे समंदी समस्या को दूर करने की सकती है जीरा, काला, सफेद और मटमेले रंग में उपलत होता है जीरे की स्वास्थे समंदी को इसे नैकवल भारते खाने का एहम हिस्सा बनाते हैं लेकिन जीरे का पानी भी आपको उतना ही फाइदा देगा जितना जीरा तो आएए जानते हैं कैसे सबसे पहले जानते हैं जीरे का पानी को बनाने का तरीका एक गिलास पानी में दो चम्मच जीरे को रात के समय भिको दे सुबह इसे पानी के जिरे के साथ उबाल कर छान ले अब इसे ठंडा होने पर पीने इसमें मुझूद आइरन, कोपर, कोटाशियम और मैगनीसियम जैसे को आपको बहुत सारी प्रोब्लम से बचगते हैं तो आएए अब जानते हैं इस पानी को पीने के फाइदे खाली पेट इसके सेवन से पेट फूलना और एसिडिटी की प्रोबलम कम होती है इसके साथ ही इसे पेने से पूरी बोडी डिटॉक्स होती है जिससे आप बहुत सारी बीमारियों से बचे रहते हैं जीरे का पानी ब्लड सर्कुलेशन ठीक करके सरीर दर्द की समस्या को तूर करता है डाइजेशन, हीमोगलोबिन, सिर्दर्द और पेट दर्द रोजाना इसके सेवन से डाइजेशन भी ठीक रहता है इसमें मुझूद आइरन बलड में हीमोगलोबिन लेवन को बढ़ाता है जिससे खून की कमी को पूरा हो किया जाता है इसके लावा सिर्दर्द में इसे पीने से दर्द गाहब हो जाता है पेट दर्द होने पर इसके पानी का सेवन करे इससे पेट के अंदर ठंड़क पहुँचेगी और दर्द ठीक हो जाएगा वजन और कॉलोस्टोर लेवल कंट्रोल निमी तरूप से इसके पानी का सेवन करने से आपका वजन कम होगा और साथ ही इससे कॉलोस्टोर लेवल कंट्रोल में रहेगा इससे आपको हाट डिस होने का खतरा नहीं रहेगा कई बार खाने के तुरंत बाद या फिर गैस के वज़य से पेट काफी फूल जाता है जिससे हमें बहुत अधिक तकलीफ होती है गलत खादे बदारतों के वज़य से भी पेट फूल सकता है यदि आप भी पेट फूलने के वज़य से परिशान है तो बताएगे इन घरेल उपायों को अपनाए और पेट फूलने की समस्या से निजात पाएं आईए अब जानते हैं पेट फूलने की समस्या से निजात पाने के उपाएं तुलसी अगर खाने के बाद या फिर किसी और कान से आपका पेट रोजाना भूल जाता है तो तुलसी आपके लिए बहुत अधिक फाइदेमन है तुलसी का प्रियोग करके आप इस समस्या से चुटकारा बासकते हैं प्रति दिन खाली पेट हर रोज सुबह कुछ ताजी पतियां तुलसी की चबाने से इस समस्या से आपको रहात मिलती है पुदीना पुदीना पेट को पचाने में काफी मददगार होता है पुदीने की पत्ती को पेश कर इसको चीनी के साथ मिलाकर घोल बना लें और इसको पी लें कुछी समय में पेट का फूलना सही हो जाएगा गुनगुना पानी गुनगुना पानी भी इस समस्या में काफी फाइतिमन है अगर आपका पेट हर रोज फूल जाता है तो खलका गुनगुना पानी आपके लिए बहुत अधिक फाइतिमन है यह पेट की अपच को दूर कर पेट फूलने की समस्या से आपको रहात दिलाता है सोंट सोंट भी पेट फूलने पर हम यूज कर सकते हैं सोंट के भी जो में एंटी माइक्रोबाइल गून होते हैं जो पेट फूलने या गैस के स्तिति में बहुत अधिक फाइदेमन होते हैं तो दोस्तों आप इन नुस्खों का परियोकर के पेट फूलने की समस्या से छुटकारा पास्कते हैं और और बहुत सारी प्रोबलन से छुटका रपासते हैं अब जीरे के बाई का सेवन कर गए तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छे लगे या इसे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो पनी ही साफ हमारी वीडियो को लाइक वे शेयर करना ना पूले इसके साथ साथ आप हमारी सुटुप चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम चबरता स्टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपनी जीवन को सुख में बना सकते हैं और सुख में जीवन जी सकते हैं धन्यवाद दोस्तों